नमस्कार साथियों, CG JOB EDUCATION के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, छत्तीसगढ़ छात्रावास अधीक्षक की कंप्यूटर की पूरी तैयारी, जी हाँ, पूरे 50 में 50 की तैयारी हम CG JOB EDUCATION के माध्यम से करवा रहे हैं। तो जो भी साथी छात्रावास अधीक्षक की तैयारी कर रहे हैं हमारे साथ जुड़ सकते हो, क्योंकि कंप्यूटर की संपूर्ण तैयारी हम CG JOB EDUCATION से करवा रहे हैं। आज का हमारा ये जो टॉपिक है क्लास 6 है, जिसमें हम आज बात करने जा रहे हैं वर्ड प्रोसेसर की, स्प्रेडशीट की एवं प्रेजेंटेशन की जो प्रेजेंटेशन है उसके लिए उपयोग लायक दो सामान्य जानकारी होती है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। जो भी साथी नए होंगे हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। सबसे पहले हम वर्ड प्रोसेसर को बेसिकली समझ लेते हैं, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। तो वर्ड प्रोसेसिंग से तात्पर्य क्या होता है? डॉक्यूमेंट को बनाना, संपादित करना, सेव करना और प्रिंट करना, ये सभी कार्य वर्ड प्रोसेसर का होता है। और ये होता किसमें है? तो MS office में होता है। ठीक है, MS office में, MS Excel वगैरह में, लेकिन ये जो काम है MS office में होता है। अर्थात वर्ड को प्रोसेसिंग करने के लिए जिस सॉफ्टवेयर की आवश्यकता होती है उसे वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो जिस सॉफ्टवेयर के माध्यम से वर्ड का प्रोसेसिंग करते हैं उसे वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर कहते हैं। और ये एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें कोई भी टेक्स्ट को फाइल बनाते हैं, हम टाइपिंग करते हैं ना, संपादित करते हैं, एडिट करते हैं, फॉर्मेट करते हैं, स्टोर करते हैं और पुनः हम प्राप्त कर सकते हैं। प्रिंट करने की भी अनुमति हमको मिल जाता है। वर्ड प्रोसेसर की उपयोग हम बात करें इसके उपयोग की, तो वर्ड प्रोसेसिंग के अंतर्गत किसी भी वर्ड प्रोसेसर जैसे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, मैंने अभी कहा, Microsoft Word, Google Docs, Open Office, Writer का उपयोग करके किसी भी दस्तावेज को बनाने के लिए या संपादित करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इसके अलावा साथियों, वर्ड प्रोसेसर का एक और उपयोग है कि इसका उपयोग विभिन्न प्रकार के कार्यों के लिए कंप्यूटर में प्रयोग किए जाने वाले जो एप्लीकेशन प्रोग्राम हैं, तो उसमें जैसे MS home, office, business, education आदि के लिए भी इसका जो उपयोग है किया जाता है। व्यवसाय संबंधी कार्यों के लिए भी हम इसका उपयोग करते हैं। कोई भी व्यवसाय में नियमित लेटर्स, मेमो, रेफरेंस डॉक्यूमेंट आदि के लिए इसका उपयोग किया जाता है। ठीक है, ये स्प्रेडशीट है जो आपको दिखाई दे रहा है। तो स्प्रेडशीट ये जो है MS Excel से खुलता है, MS word और MS Excel वही जो है आपका प्रोसेसिंग और स्प्रेडशीट ये दोनों में आते हैं और इसी दोनों के बारे में आज इस वीडियो में मैं बात करूंगा। ठीक है, MS Excel है, इस पर हम बात करेंगे और MS office पर। तो आइए हम शुरू करते हैं MS office से कि हमारा MS office होता क्या है। देखो, MS office, MS जिसको माइक्रोसॉफ्ट कंपनी द्वारा 1988 में बनाया गया था। कब बनाया गया था? 1988 में माइक्रोसॉफ्ट कंपनी द्वारा MS office को बनाया गया था, याद रखना। यह एक सामान्य एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, जनरल पर्पस एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, और यह विभिन्न प्रकार के सॉफ्टवेयरों का एक समूह होता है। अर्थात इसमें पाँच प्रकार के MS office में, MS office के अंदर पाँच प्रकार के सॉफ्टवेयर होते हैं। क्या-क्या पाँच प्रकार के सॉफ्टवेयर होते हैं? तो इसी के अंदर आता है एक MS word, जिससे हम टाइप करते हैं कोई भी डॉक्यूमेंट को बनाने के लिए, है ना। तो ये MS word है। MS Excel, जैसे Excel शीट जिसके बारे में इस टॉपिक में है, है ना, Excel शीट, तो ये स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है। MS word क्या है? एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। MS PowerPoint, इसमें प्रेजेंटेशन करना होता है तो इसके लिए इस बनाया जाता है। पेज मेकर, कोई भी पेज को बनाने के लिए MS Access database management software है। तो ये पांच प्रकार का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका MS office में आता है। ठीक है, तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में MS Word, Microsoft Word, Microsoft Excel, MS PowerPoint, page maker और MS Excel, Excel ये पांच प्रकार के सॉफ्टवेयर MS office के अंदर आता है। क्लियर है भाई? यहाँ से आपको कोई इशू ना हो। अब हम बात करें माइक्रोसॉफ्ट वर्ड क्या होता है, तो यह एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है जिसका उपयोग डॉक्यूमेंट बनाने के लिए किया जाता है। नए वर्ड टाइप करना है, डॉक्यूमेंट डिफॉल्ट नाम देना है, फॉर्मेट करना है, एक्सटेंशन नेम, इसका जो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है उसका एक्सटेंशन नेम देखो क्या क्या होता है, याद रखना most important, dot D O C और dot D O six C X, dot D O C और डॉट डी ओ सी और dot D O C X होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है ना, इसको याद रखना। MS word में जो एक्सटेंशन नेम है वह होता है। अब माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के कुछ अवयव होते हैं। जब आप वर्ड ओपन करोगे MS word तो बहुत सारे आपको वर्ड मिलेंगे, उसमें टूल्स मिलेंगे, title bar, standard tool bar, menu bar, ribbon, ruler, work area, कर, कर्सर, ये सभी आपको मिलेंगे। इसके अलावा आपको कुछ शॉर्टकट की भी है, आपको याद रखना है, क्योंकि शॉर्टकट की से ही आप बेहतर तरीके से और जल्दी जल्दी काम कर पाते हो। जैसे न्यू पेज बनाना है तो कंट्रोल न्यू करोगे, ठीक है, और ओपन करना है पेज को control plus shift plus F twelve करोगे सुरक्षित डॉक्यूमेंट खोलने के लिए। पेज सभी कंटेंट को चुनने के लिए कंट्रोल ए करोगे। डॉक्यूमेंट को प्रिंट करना है इसके लिए आप अलग यूज़ करोगे। एफ फाइव क्या है, फाइंड एंड रिप्लेस के लिए एफ फाइव का उपयोग करोगे। कॉपी करने के लिए कंट्रोल सी करोगे, कट करने के लिए कंट्रोल एक्स करोगे, पेस्ट करने के लिए control plus shift plus insert करोगे।
अंडू के लिए कंट्रोल जेड और रीडू के लिए कंट्रोल वाई करोगे। एफ ट्वेल्व सेव एज करने के लिए आप एफ ट्वेल्व का उपयोग करोगे। अल्ट एफ फोर जब आप यूज़ करोगे तो शट डाउन करने के लिए आप उपयोग करोगे। इस तरह से ये शॉर्टकट की है और इसको बिल्कुल रट्टा मार लेना भाई। कहीं भी किसी भी आपको, अ, कंप्यूटर की स्टडी मटेरियल आपके पास होगा उसमें ये चीज़ें रहता ही है, ठीक है, ज़्यादा कुछ नहीं है। उसके बाद में आता है इसी में M S Excel. M S Excel, M S Excel केवल आपका दो ही चीज़ है ना आपके सिलेबस में, एम एस वर्ड और एम एस Excel, इसलिए मैं इन्हीं दो चीज़ों के बारे में आपको बताऊंगा। तो Microsoft Excel, M S, M S का नाम है माइक्रोसॉफ्ट, एम से माइक्रो, एस से सॉफ्ट और Excel. तो माइक्रोसॉफ्ट Excel में यह एक स्प्रेडशीट प्रोग्राम है जिसका उपयोग डाटा को टेबल नंबर व्यवस्थित करना होता है। जैसे मैंने बताया था कि डाटा को टेबल में व्यवस्थित करना है या किसी पंक्ति या स्तंभ में मिलकर वो बनता है, तो इसी के लिए एम एस Excel का प्रयोग किया जाता है। डाटा को कॉलम या रो में व्यवस्थित करने के लिए ही माइक्रोसॉफ्ट Excel का प्रयोग किया जाता है। तो इसकी पंक्तियों को एक, दो, तीन, चार बहुत सारे नंबर क्रम के संख्याओं में और स्तंभ को ए बी सी अल्फ़ाबेट अक्षर से जानते हैं, ठीक है। अर्थात स्तंभ को ए बी सी और पंक्ति को एक, दो, तीन, चार से जानते हैं। अब इसमें अनेकों अवयव होते हैं माइक्रोसॉफ्ट में, जैसे title bar, standard tool bar, menu bar, ribbon, scroll bar, eraser, cell address भी होता है। सेल एड्रेस के अलावा फार्मूला फंक्शंस भी होते हैं, है ना, शॉर्टकट की जिसके लिए हम उपयोग करते हैं ना भाई, और इसके लिए भी शॉर्टकट की होते हैं एम एस Excel के लिए। तो एम एस Excel के लिए एफ टू चुने हुए सेल को एडिट करने के लिए, एफ फाइव किसी विशेष पर जाना है तो एफ सेवन चुने हुए टेक्स्ट डॉक्यूमेंट की स्पेलिंग के लिए, ठीक है, control plus shift current time के लिए, कंट्रोल प्लस, तो ये अलग-अलग जैसा कि आपको जो शॉर्टकट की दिया हुआ है ये सभी शॉर्टकट की है। संपूर्ण पंक्ति को चुनना है कंट्रोल प्लस स्पेस, संपूर्ण कॉलम चुनना है कंट्रोल प्लस स्पेस, दो Excel फाइल के बीच में मूव करना है control plus T B tab, control plus page down करोगे तो बीच से मूव हो जाएगा। तो ये शॉर्टकट की है जो कि माइक्रोसॉफ्ट Excel में उपयोग होता है, समझ रहे हैं। और इनको आपको विशेष ध्यान देना होता है क्योंकि एम एस माइक्रोसॉफ्ट Excel जो है आपका स्प्रेडशीट से जुड़ा हुआ है और आपके सिलेबस में ये स्प्रेडशीट से जुड़ा हुआ है, तो आपको इसको विशेष ध्यान देना होगा। तो एम एस वर्ड में, MS office के अंदर एम एस वर्ड और एम एस Excel ये दो चीज़ें हैं जो कि आपके सिलेबस में हैं। और ये जो ऊपर की ओर दिख रहा है यही स्प्रेडशीट है। देखिए इसमें कॉलम और रो दोनों दिया हुआ है, पंक्ति और कॉलम। तो ये कॉलम देखो, यहाँ पंक्ति को ए बी सी डी से दर्शाया गया है और कॉलम को एक दो से दर्शाया गया है, ठीक है। और इसको इसी में एक डिब्बा है, इसमें क्रम से कोई भी नाम, नाम जैसे कि हम इसमें डाटा के रूप में संग्रहित करना चाहते हैं, हम उसको कर सकते हैं। बहुत सारी जो वर्क है आप Excel से करते हो, किसी का नाम जैसे कि बड़े-बड़े आजकल बहुत सारे साथियों का नाम इसमें एंट्री करना है, तो सभी प्रकार की एंट्री जो है इसमें हम कर सकते हो, है ना। तो ये एम एस Excel है जो कि आपको दिखाई दे रहा है। तो MS office और एम एस Excel दो ही चीज़ें हैं आपके सिलेबस में। देखिए इससे जुड़ा हुआ एक दो प्रश्न किस तरीके से आपका बनता है आप उसको भी समझो। तो एम एस वर्ड का प्रयोग किया जाता है चित्र डाटा संशोधन के लिए, पद्यांश डाटा संशोधन, संख्यात्मक डाटा संशोधन या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका उत्तर है भाई पद्यांश डाटा संशोधन, अर्थात पद्य, गद्य या पद्य क्या होता है भाई, एक लंबा लंबा टाइपिंग लिखा जाता है, तो ये भी इसका सही उत्तर हो जाएगा। आप थोड़ा सा समझ के आंसर दोगे तो उत्तर आ जाता है। जैसे यहाँ पर एक क्वेश्चन है, देखो ये व्यापम में आया हुआ है भाई, hostel warden में पूछा गया प्रश्न है। एम एस वर्ड सॉफ्टवेयर में कार्य करते समय एफ ट्वेल्व बटन दबाने पर क्या होता है? तो एफ ट्वेल्व बटन जब आप दबाते हो तो इसका उत्तर है भाई save as dialog box open होता है। तो आपको शॉर्टकट की को बिल्कुल याद रखना है। देखो यदि मैं बात करूं एम एस वर्ड और एम एस Excel की, तो एम एस वर्ड और एम एस Excel में आपको सिर्फ शॉर्टकट की पर ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि प्रश्न आपके वहीं से ज़्यादा पूछे जाते हैं। ठीक है भाई, hostel warden में आ चुका है, देख सकते हो। एक और प्रश्न है, प्रश्न क्रमांक ये जो तीसरा दिख रहा है ये भी आपका hostel warden में पूछा गया है। एम एस Excel में एक फलन नहीं है, कौन सा एक फलन नहीं है? S U M, A double D, M A X, S Q R T. ये भी व्यापम के एग्जाम में 2014 में आया हुआ प्रश्न है। इसका उत्तर हो जाएगा बी। एम एस Excel में ए डबल डी एक फंक्शन नहीं है, ठीक। ये भी hostel warden में आया हुआ है भाई 2014 में ही। ऐसे ही एक पांचवा प्रश्न है, देखो हम उन प्रश्नों को लेके चल रहे हैं ना। अच्छा ये, ये एक और है एम एस Excel, ये चौथा प्रश्न भी hostel warden का है। एम एस Excel का उपयोग करते समय किसी सेल को कंपोज करने के लिए कौन से बटन को दबाते हैं? एफ टू, ऑल, शिफ्ट या इंटर? तो इसका उत्तर हो जाएगा ए, एफ टू बटन को दबाते हैं। ये भी hostel warden 2014 में आ चुका क्वेश्चन है। ऐसे ही पांचवें प्रश्न की तरफ हम देखें तो भी पाते हैं, देख सकते हो यहाँ पर आप, निम्न में से कौन सा वर्ड प्रोसेसर है? तो M S word, word star, word pad और उपरोक्त सभी। तो भाई एम एस वर्ड तो है ही, वर्ड स्टार, वर्ड पेड, ये सभी जो है आपका स्लाइड है, एम एस वर्ड है, ठीक है, वर्ड प्रोसेसर के अंदर आता है। M S power point, M S power point से जुड़ा हुआ किसी स्लाइड शो को प्रारंभ करने के लिए कौन सा बटन दबाया जाता है? वही है, शॉर्टकट की से ही रिलेटेड क्वेश्चन है। इसका उत्तर एफ फाइव हो जाएगा। ये भी आपके एग्जाम में पूछा गया। साथियों हमारे साथ बिल्कुल जुड़े रहेंगे, एमसीक्यू लगातार चलेंगी आपके previous year, bank, railway, Vyapam, PSC सभी में पूछे गए एमसीक्यूज को लेकर हम धमाकेदार एमसीक्यू सीरीज लाते जाएंगे। तो आप हमारे साथ बिल्कुल जुड़े रहेंगे ताकि आपकी जो छात्रावास अधीक्षक की पूरी तैयारी हमारे साथ हो सके। जय हिंद, वंदे मातरम।